वो भोजन नहीं देखता, वो व्यवस्था नहीं देखता, वो देखता है कि चल क्या रहा है। तो जब समण संत समागम यहाँ लगेगा तो लोग खाने को देखने नहीं आएंगे, खाना आपका पेट भरने के लिए।
Sura mere majjapamma daṭṭhāna veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Buddhaṃ.
SAMAN SANGH की संगति बहुत दिनों बाद, कई सौ साल बाद जो संतों की संगति है वो दिल्ली, भारत की राजधानी तालकटोरा स्टेडियम में 11 फरवरी दिन रविवार को सुबह 8 बजे से लेके और शाम के 5 बजे तक चलेगी। <clears throat> वहीं सभी जितने भी संगत आएगी उसका वहीं नाश्ता खाना पीना रहेगा। सब अपने अपने बच्चे और परिवारों के साथ आ रहे हैं। और खुशी की बात यह है कि जितनी उसमें सीट हैं वो सारी सीट बुक हो चुकी हैं, भर चुकी हैं। लोगों का इतना ज़्यादा अच्छा रेस्पॉन्स है समण संघ के संतों के प्रति, समण संघ के प्रति इतनी ज़्यादा उनमें जिज्ञासा, इतना ज़्यादा जोश है कि अभी 9 दिन बाकी हैं और सभी सीटें फुल हो गई हैं। पर चिंता की बात नहीं है, क्योंकि जो स्टेडियम है उसके बीच में जो जगह होती है वहाँ पर कुछ 300-400 कुर्सियाँ एक्स्ट्रा लग जाती हैं या गद्दे बिछ जाते हैं। <clears throat> गद्दे बिछेंगे तो ज़्यादा लोग आ जाएंगे, कुर्सियाँ बिछेंगी तो कम आ जाएंगी। तो जो लोग आना चाहते हैं वो खुशी से आएँ, उनको आना चाहिए, क्योंकि उनके संतों का समागम है। और ये संतों का समागम कोई नई चीज़ नहीं है। ये संतों की संगति, ये संतों का भजन, भजन का मतलब है एक साथ इकट्ठा होना, या संतों का सम्मेलन, या समणों का सम्मेलन, या समणों की संगति, ये कोई संगत अलग चीज़ नहीं है। अगर आप पुराने जितने भी हमारे लोग हैं, जितने भी कार्यक्रम हैं, उन सबको देखेंगे तो भारत की समण सभ्यता, जो मूल सभ्यता है, भारत की मूल कल्चर, समण कल्चर जो है, उस कल्चर में संतों के मेले, संतों के समागम, संतों के भजन, संतों की संगति, साधु संगति, साधु संगत, ये शब्द सारे सारे समण से, समण संघ से, समण लोगों से मिलते जुलते रहते हैं, चलते रहते हैं। इसलिए हम कोई नया काम नहीं कर रहे हैं, हम वही पुराना काम कर रहे हैं जो पहले हमारे समण महापुरुषों ने किया। जो हमारे जितने भी समण सिरी थे, सिरी माने होता है सिर यानी मुख्य, जो हमारे जितने भी समण सिरी थे उन्होंने ये किया।
और इसी संगत और इसी भजन और इसी सम्मेलन की बदौलत हम सारे के सारे संघ में रहा करते थे, जुड़ा करते थे, मिला करते थे। वहाँ पे संघ भोजन हुआ करता था, यानी जितनी भी संगत है, संगत का भोजन, संघ भोजन। आज भी बहुत सारे लोग अपने अपने जो मठ या आश्रम डेरे हैं उनमें संगत भोज या संघ भोज चलाते हैं। वैसा ही भोजन यहाँ भी होगा, बस फ़र्क इतना है कि यहाँ टेबल लगेंगी, अब आधुनिक चीज़ें आ गई हैं, पर भोजन तो संघ का ही होगा, संघ दान होगा, संघ का दाना होगा। तो सभी का रेस्पॉन्स बहुत अच्छा है और चूंकि इसके अंदर संघ की पुरानी नीति है, इसलिए सारे के सारे बड़े अच्छे मन से आ रहे हैं और अच्छे मन से आना भी चाहिए, क्योंकि यहाँ कोई ऐसी बात नहीं है जिससे किसी व्यक्ति को रुकावट हो। फिर भी कुछ ऐसे व्यक्ति हैं जो रुके हुए हैं, जिनमें रुकावट है, जिनमें झिझक है, जिनमें बहुत ज़्यादा परेशानी अंदर से महसूस हो रही है, और वो उनके अपने कारण हैं, समण संघ के कारण नहीं है, समण संघ के कारण नहीं है। आज हमेशा की तरह सातवां दिन, यानी कि हमारा मुख्य दिन, जब हम सब लोग बैठा करते थे, साथ-साथ संगत किया करते थे, साथ-साथ भजन किया करते थे, साथ-साथ असेंबली किया करते थे, और हम सात दिन में एक बार सन्निकट सन्निकट पास पास बैठा करते थे और सन्निकट सन्निकट पात किया करते थे। पात मतलब चरिया, पात मतलब सम्मेलन, पात मतलब एक साथ आना। तो साथ साथ आते थे और बहुल हुआ करते थे। बहुल, बहुल का मतलब है बहुत ज़्यादा, तो बहुत ज़्यादा लोग साथ साथ बैठा करते थे, तो सन्निपात बहुल बोला करते थे। पुराना शब्द है पर चलता है अभी भी, क्योंकि जब हम सन्निकट सन्निकट बोलते हैं या बहुत बोलते हैं तो बहुल और बहुत एक ही बात होता है। तो बहुल से बहुत बना। तो सारे लोग बैठकर करते क्या थे? जैसे शुक्रवार के दिन सारे के सारे लोग जितने भी जो मुसलमान हैं पूरी दुनिया में, वो अपना काम धंधा छोड़ के और अपनी संगत में, अपने संघ में एक साथ बैठते हैं धार्मिक आधार पर। उनका धार्मिक मजहबी आधार है, पर उनको इकट्ठा रखता है। वैसे ही जैसे ईसाई लोग जितने भी दुनिया में हैं, वो रविवार के दिन अपने अपने चर्चों में आते हैं, बैठते हैं। उनके सबके चर्च फिक्स हैं, वो उनके मेंबर हैं और संडे को वो आते हैं, वहाँ से नई नई इंस्ट्रक्शन लेके जाते हैं, नई नई जानकारी लेके जाते हैं। ये परंपरा हाल की परंपरा है, नई परंपरा है। नई परंपरा इसलिए है क्योंकि उससे भी जो पुरानी परंपरा है वो सन्निपात बाहुल की परंपरा है, जो बुद्ध के समय बुद्ध ने अपने कई वक्तव्यों में बताई, इसका जिक्र किया और पहले से चली आ रही है। और वो परंपरा जब बुद्ध बुद्ध नहीं बने, एक लड़के थे, 21 साल के जब लड़के थे, सिद्धार्थ गौतम उनका नाम था, उस समय उन्होंने अपने समण संघ के अंदर, शाक्य समण संघ, क्योंकि साग सब्जी वाले, हम लोग साग सब्जी वाले जिनको खेती या क्षेत्रीय बोला करते थे, तो साग सब्जी उगाने वाले जो लोग थे उनका संघ, और वहाँ उन्होंने इक्कीस साल की उम्र में वहाँ शपथ ली संघ के प्रति अपनी सारी सारी बातें मानने की और उनके नियम मानने की, संघ के आदेश मानने की, संघादिशेष मानने की। वहाँ शपथ लेने के बाद में जब युद्ध की घटना हुई तो उन्होंने अपनी शपथ तोड़ी, जिसका उन्हें दंड मिला और उनको वहाँ से गणराज्य छोड़ना पड़ा। जो समण शाक्य गणराज्य था वो छोड़ना पड़ा और वहाँ से वो चले गए और आगे जाके अपनी जानकारी, अपना ज्ञान बढ़ाने के लिए मेहनत करने लगे। तो वो जो पुराने समय लोग इकट्ठा होते थे और सारे के सारे डिसीजन लिया करते थे, सारे सामूहिक रूप से बात रखा करते थे, सारे के सारे एक साथ मिलके बैठा करते थे, एक साथ मिलके संग भोजन किया करते थे, संग खाना खाया करते थे, संग दाना होता था, वो सारी की सारी परंपराएँ भारत की परंपरा रही हैं, समणों की परंपरा रही हैं, समणों की सभ्यता की रही हैं, समण सभ्यता की परंपरा रही हैं। और वही समण सभ्यता की परंपरा, संघ की परंपरा पूरी दुनिया ने अडॉप्ट की और बड़े फायदे उसके उठाए। और जिन्होंने वो परंपराएँ छोड़ दी वो बहुत ज़्यादा नुकसान में आ गए, घाटे में आ गए। उनमें से हम हैं, क्योंकि हमने अपनी परंपराएँ छोड़ी हैं, अपना सन्निपात बहुल छोड़ा है, अपना इकट्ठा होना छोड़ा है, तो हमारे दिन खराब आ गए और इतने खराब आ गए कि हमारे सारे के सारे अधिकार लगभग लगभग जा चुके हैं। इसलिए सन्निपात बाहुल की जो प्रक्रिया है वो बहुत इंपॉर्टेंट है और इसी सन्निपात बाहुल के नाम से हम उस दिन को सन्नीचरिया बोला करते हैं। सन्नीचरिया, जिसको बाद में सन्नीचर शनिचर बना दिया। शय हमारी भाषा में नहीं होता, सारे लोग चेक कर सकते हैं, पाली के अंदर शय नहीं होता, भारत में शय शब्द नहीं होता, क्योंकि भारत गर्म देश है, यहाँ शय शय की आवाज़ नहीं निकलती, यहाँ सह सह की आवाज़ निकलती है। गर्म प्रदेशों में शय नहीं होते, पर जो ठंडे एरिया होते हैं वहाँ अपने आप ही स की जगह श श निकलते हैं और कई भाषाओं में तो तीन तीन चार चार प्रकार के श श निकलते हैं। तो भारत में स नहीं था, स था, श नहीं था, इसलिए शनिचर्या बनाया गया। बाहर के लोगों ने सन्निपात बहुल को शनिचर्या कहा और बाद में इसको शनिचर कहा और फिर इसको अलग-अलग घटनाओं के तहत में ये कहा गया कि ये दिन खराब है, ये दिन मनहूस है, इस दिन आपने घर से बाहर नहीं निकलना है और इस दिन आपने कोई भी हथियार रखना नहीं है, क्योंकि हम अपना सत्थक दंड लेकर अपने सन्निपात बाहुल में जाया करते थे ताकि जानवर से या किसी चीज़ से सुरक्षा मिल सके। तो वो सन्निपात बाहुल होता था, उसमें हमारे सत्थक दंड यानी शस्त्र वाले हथियार हुआ करते थे जो हमारी सुरक्षा के लिए थे, जो बाद में लोहे के बने तो लोहे को ही ऐसा कह दिया कि ये ठीक नहीं है।
तो उसी हिसाब से हमारा बाहर निकलना बंद हुआ और हमारा सन्निपात बाहुल, जो शुभ सन्निपात बाहुल था, जो शुभ शनिचर्या थी, जो शुभ शनिचर्या थी, जो शुभ शनिवार था, वो मनुष्य शनिवार में बदल दिया। पर आज तक भी किसी किताब में कहीं कोई कारण नहीं है, कहीं लिखा हुआ नहीं है, कहीं कोई जानकारी नहीं है, कहीं वर्णन नहीं है, सब हवा में चलता है, जैसे जातियाँ हवा में चलती हैं जिनका वर्णन नहीं मिलता। तो हवा में चलने वाली जितनी भी चीज़ें हैं जिनके वर्णन नहीं मिलते, उनसे ये समझ जाना चाहिए कि ये जो हवा चल रही है ये किसी ने बदली है और ये प्रचार के माध्यम से बदली है और अफवाहें फैलाई गई हैं, हवाओं के अंदर मिस इन्फॉर्मेशन डाली गई है और वो पहुंचाई गई है, उसके प्रचार किए गए हैं। इसलिए सच्चाई कहीं मिलती नहीं और सारी हवाएँ मिलती हैं। तो हवाएँ आती रहती हैं, जाती रहती हैं, उनसे परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हम दोबारा से अपने शुभ शनिवार में आ रहे हैं और बार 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 इसका हम जिक्र करते हैं और इसका लाखों करोड़ों बार हम जिक्र करेंगे और हर शनिवार को जिक्र करेंगे और इकट्ठे भी होंगे। थोड़ी सी मजबूरी है कि भारत के अंदर अब जो वेस्टर्न कल्चर है, जो वेस्टर्न कैलेंडर चलता है, जो बाहर का कैलेंडर चलता है, ग्रेगोरियन कैलेंडर चलता है, उसके हिसाब से यहाँ संडे को यानी रविवार को छुट्टी होती है। तो हमारे लोगों को रविवार को ही इकट्ठे होना चाहिए, पर नाम उसका सन्निपात बाहुल ही देना चाहिए, क्योंकि सन्निपात बाहुल देने से हम अपनी परंपरा में आएंगे। बेशक हम रविवार को संडे को इकट्ठे हों, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। इसलिए सब जो शुभ शनिवार है, शुभ शनिचर्या है, उसकी कथा को बार बार याद करें, बार बार सुनें, बार बार देखें, पढ़ें, लिखें, और ये सच्ची कथा सत्य कथा है। इसलिए इसका जिक्र बार बार करके, इसको लिख के, पढ़ के, किताब बनाकर हमें लोगों को बताना चाहिए, इसका हैंडबिल बना के हमें बताना चाहिए। अगर प्रचार करेंगे तो शुभ शनिवार होगा, और अगर प्रचार नहीं करेंगे तो फिर जिन लोगों के हैं वही रहेंगे। आपका शुभ शनिवार कभी भी जिंदा नहीं हो सकता। प्रचार से जिंदा होते हैं और प्रचार से ही मर मरते हैं। सारा का सारा खेल प्रचार का है। इसलिए प्रचार करना चाहिए और खूब इसका जिक्र करना चाहिए, इसकी पोस्ट बनानी चाहिए, इसकी भेजनी चाहिए। थकना नहीं है, थकना नहीं है किसी भी हालत में, चाहे कितनी रिपीटेशन करने पड़े, बोर भी नहीं होना है, पर भेजना है, लगातार भेजना है, याद रखना है। अपने अपने मोबाइलों में इसको डाल लीजिए कि सुबह को जब शुभ शनिवार होता है तो आपने पोस्ट भेजनी है, लोगों को हैप्पी शनिवार बोलना है, हैप्पी शुभ शनिवार बोलना है, सन्निपात बहुल बोलना है, शनिचर्या बोलनी है, मंगलकारी बोलनी है। ऐसा आप लगातार लगातार करेंगे तो जो मनुष्यत के बादल हमारे सर पे मंडराए हैं या जो हवाएं हमारी ख़राब की हैं वो ठीक होनी शुरू हो जाएंगी और इसके बहुत अच्छे परिणाम आएंगे। तो संत समागम जो हो रहा है हमारा, इसमें सारे के सारे संत, सभी तरह के संत आएंगे जो समण हैं, और जो समन संत वहाँ आएंगे <clears throat> तो वहाँ इतने बड़े समागम में हम करेंगे क्या और होगा क्या, और मीटिंगों में, संतों की मीटिंगों में होता क्या है और क्या करना चाहिए, और वो दुनिया क्या देखती है और क्या नहीं, क्या नहीं देखती है, इस पर आज हम थोड़ी सी बात की चर्चा करेंगे।
जब भी कहीं कोई संगति लगती है या जब भी कहीं कोई मीटिंग लगती है या जब भी कहीं कोई समागम होता है तो ऐसा लगता है कि लोग इकट्ठे हुए, लोगों ने वहाँ खाना खाया, नाचे गाए, बातचीत की, मिले जुले, चले गए और सम्मेलन बहुत बढ़िया हुआ, क्योंकि अगर कोई अप्रिय घटना नहीं हुई है तो बहुत शानदार हुआ, बहुत सफल हुआ। लोग इसकी सफलता की बधाई ले लेते हैं और चले जाते हैं। हमारे जो उनतीस लाख संगठन काम कर रहे हैं, जो कि संघ नहीं है, वो उनतीस लाख संगठन अलग अलग तरह से काम करते हैं, जिनमें चार लाख एक्टिवेट संगठन हैं। कुछ सामाजिक संगठन हैं, कुछ राजनीतिक संगठन हैं, कुछ उसमें धार्मिक और संतों के मतों के संगठन हैं, कुछ उसमें सरकारी कर्मचारियों के संगठन हैं, कुछ उसमें लड़कों के दलबल के संगठन हैं, कुछ उसमें आर्थिक संगठन हैं और कुछ उसमें ऐसे संगठन हैं जो मोहल्लों के, गलियों के, बिहारों के, इन सब के मठों के, जगहों के बने हुए हैं। ऐसे करीब चार लाख संगठन एक्टिवेट हैं और बाकी उनतीस लाख संगठन रजिस्टर्ड हैं। तो इन संगठनों के कार्यक्रमों में जब आदमी जाता है तो क्या देखता है? वो देखता है कि संगठन जो चल कार्यक्रम लगा रहा है उसके ऑर्गेनाइजर कैसे हैं, वहाँ जो उसके कार्यकर्ता हैं वो क्या कर रहे हैं, उनमें क्या क्रियाकलाप चल रहा है, वो बाद में क्या करते हैं, पहले क्या करते हैं, उनके पर्चों में क्या लिखा हुआ है, वो बोल क्या रहे हैं, वो कर क्या रहे हैं, पहले इन्होंने क्या किया, बाद में इन्होंने क्या किया। वो भोजन नहीं देखता, वो व्यवस्था नहीं देखता, वो देखता है कि चल क्या रहा है। तो जब समण संत समागम यहाँ लगेगा तो लोग खाने को देखने नहीं आएंगे। खाना आपका पेट भरने के लिए होता है, स्वाद थोड़ी देर रहता है, उसके बाद स्वाद चला जाता है। आदमी पूरे साल में तीन सौ पैंसठ दिन में बहुत सारी अच्छे अच्छे स्वाद की चीज़ें खाता है और बहुत सारी ऐसी ऐसी चीज़ें खाता है जिनमें स्वाद कम होता है, पर उसको कोई स्वाद याद नहीं रहता। खराब क्या खाया, अच्छा क्या खाया, बस पेट भरा, शाम को निकल गया या सुबह को निकल गया, बात खत्म हो गई। इसलिए खाने का जो असर है, खाने का जो टेस्ट है जीभ पर, वो सिर्फ तब तक रहता है जब तक उसका स्वाद रहता है, और एक बार पेट भर जाए तो फिर कितना स्वादिष्ट खाना हो वो अच्छा नहीं लगता। इसलिए स्वाद ज़्यादा देर की घटना नहीं है, ये छोटी सी घटना है। तो खाने को कोई नहीं देखता। कोई अगर ये सोचे कि किसी समागम में, किसी कार्यक्रम में भोजन सबसे बड़ी चीज़ है, तो भोजन सबसे तुच्छ और छोटी चीज़ है जिसका कहीं कोई जिक्र नहीं होता है, दो चार मिनट के अलावा। तो क्या देखता है आदमी? आदमी क्या वहां देखने के लिए आता है? सबसे पहले वो आपका पर्चा देखता है, जो आपका एडवर्टाइजमेंट है, जो आपकी वीडियो है, जो आपकी ऑडियो है, जो आपका पर्चा है और जो आपने कार्यक्रम लिखा है, उसको देखता है। तो समण संघ के जो पर्चे हैं उनमें और जो संगठनों के पर्चे हैं उनमें जमीनी आसमान का अंतर है। आप इसको नोट करें, इसको बताएं।
दुनिया भर के जितने भी संगठन अपने अपने पर्चे कार्यक्रम में लगाते हैं या पर्चे वो बांटते हैं या पर्चे वो पब्लिश करते हैं, उनके अंदर क्या होता है? उनके अंदर फोटो लगते हैं, व्यक्ति को आगे बढ़ाने के फोटो। उनके अंदर नाम लिखे जाते हैं, व्यक्ति को आगे बढ़ाने के लिए नाम। उनमें लोगों की डिग्रियाँ, उनकी संस्थाएँ लिखी जाती हैं। उनके प्रसार को, उनके व्यक्तित्व को विशाल बनाने के लिए उनके पीछे उनकी डिग्रियाँ वो सब लिखी जाती हैं। वो बुलारे यानी कि जो स्पीकर होते हैं उनको बुलाते हैं, जो बोलने वाले वक्ता होते हैं। वो वक्ता ऐसे चुनते हैं जिनके नाम उस समय चल रहे होते हैं, जिनके तारे बहुत ऊँचे होते हैं, सितारे बहुत ऊँचे होते हैं, जिनकी चमक होती है, जिनका एडवर्टाइजमेंट होता है। वो लिखते हैं कि ये वक्ता आएगा, ये वक्ता आएगा, ये वक्ता, ताकि लोग खिंचे चले आएँ उन वक्ताओं को सुनने के लिए। और वो फायरिंग स्पीच बोलते हैं और वक्ता बदलते रहते हैं, उनके फोटो भी लगाते हैं। वो वो बहुत सारे नाम लिखते हैं पर्चों पे, इतने नाम लिखते हैं पर्चों पे जिससे वो ये इंप्रेस करते हैं कि इतने सारे लोग तो ऑलरेडी इसमें हैं ही जो आ रहे हैं। उसमें वो बहुत सारे लोगों के स्पॉन्सर नाम नाम लिखते हैं, जिससे ये पता चलता है कि इसमें बहुत सारे लोगों ने इसको स्पॉन्सर भी किया हुआ है। वो उस कार्यक्रम के अंदर बड़े बड़े जो नाम होते हैं उनके फ़ोटो के साथ लिखते हैं अट्रैक्ट करने के लिए देसी विदेशी, ताकि लोग उनको देख कर आएँ। उसमें बहुत सारी संस्थाओं के नाम लिखते हैं ताकि लोगों को ये लगे कि बहुत सारी संस्थाएँ एक साथ आ रही हैं और बहुत बड़ा कार्यक्रम है विशाल। उसमें वो वो कुछ गप भी मार देते हैं छोटी मोटी, कार्यक्रम ऐसा होगा वैसा होगा, कुछ ढोल नगाले, कुछ तासे वासे, कुछ गायक कलाकार, इन सब के नाम वगैरह होते हैं। तो पर्चे को देख के अट्रैक्टर अट्रैक्शन बढ़ाया जाता है ताकि लोग आएँ। यानी संगठनों की ऐसी स्थिति हो गई है, ऐसी हालत हो गई है कि उनके नाम से लोग नहीं आते। जैसे राजनीतिक पार्टियाँ जब चुनाव लड़ती हैं तो चुनाव में सितारों को, स्टारों को बुलाती हैं, फलाना एक्टर आ रहा है, फलाना एक्टर आ रहा है, उनको बाकायदा पैसा दिया जाता है क्योंकि उनका काम ही है आना, और उनके देखने के माध्यम से उनको देखने के लिए लोग जुड़ जाते हैं। और जब लोग जुड़ जाते हैं तो फिर वो राजनेता को साइड, जो अभिनेता है उसको साइड करके फिर राजनेता आ जाते हैं और वो अपनी बात कहते हैं। यानी राजनेताओं में दम नहीं होता तो वो फिल्मी सितारों को बुलाते हैं या किसी बड़े, किसी ऐसे स्टार को बुलाते हैं जो चमक रहा हो उस समय, या कोई गाना वाना गवाते हैं या कोई ऐसी चीज़ करते हैं जिससे लोग अट्रैक्ट हो आ जाएं। यानी कि उनकी बात में दम नहीं है तो मनोरंजन कर कर उनको बुलाया जाता है ताकि वो सुन सुना लें। वैसे ही संगठन सारे करते हैं। संगठनों के नाम से लोग नहीं आते, ये संगठनों को पता है। तो संगठन बड़े बड़े पर्चे छपवाते हैं, बड़े बड़े अट्रैक्शन डालते हैं और उसमें नीचे लिखवाते हैं भोजन की, खाने की व्यवस्था स्पेशल। हमारे सोसाइटी को, हमारे समाज को, हमारे समणों को भुक्कड़ समझकर उनको स्पेशल खाने के लिए इनवाइट करते हैं ताकि वहाँ खाने के लिए नाम से वो आ जाएँ। और कई तो उसको भोजन समाज कहते हैं और सच में भोजन समाज बना दिया है, क्योंकि खाना उन, उनको भी पता है, खाना खाया और निकलो, क्योंकि इसने खाने के लिए बुलाया है, खाने के नाम से बुलाया तो खाने के बाद सभाएँ बैठ जाती हैं, लोग रहते नहीं। इसलिए खाना भी तीन चार बजे खोलते हैं कई तो, क्योंकि खाना खाएँगे तो भाग जाएँगे, तो इसलिए खाना तीन चार बजे खोला जाए। तो जबरन बुलाया जाता है, जबरन खाना रोककर उनको सिखाया जाता है और जबरन उनको सुनाया जाता है कि ताकि उनको खाना मत दो, ताकि ये सुने। ये संगठनों में चलता है। तो पर्चा देखकर आप समझ सकते हैं कि पर्चा जो छपा है उसमें व्यक्तिवाद ज़्यादा है, व्यक्ति के दम पे बुलाया है, या कोई नौटंकी करने आ रहा है, या कोई अभिनेता है, या बड़े-बड़े नाम लिए गए हैं। और जो बड़े-बड़े नाम छपते हैं उनमें उनकी कंसेंट सिर्फ इतनी होती है कि उनको बुलाया, वो आए ना आए और उनके नाम छप जाते हैं। मैंने दिल्ली में ऐसे भी पर्चा बनाने वाले देखे हैं जो क्या करते हैं, 10-20 बड़े नेताओं को, बड़े जो सरकारी पद पे होते हैं या जो संवैधानिक पद पे होते हैं, उनको सिर्फ खाली इनविटेशन लेटर दे के आते हैं और उस इनविटेशन लेटर का फोटो वहाँ खिंचवाते हैं और दुनिया में प्रचार करते हैं, हमने इनको इनवाइट किया, हमने इनको इनवाइट किया, जबकि उनकी कंसेंट नहीं होती और वो आते भी नहीं हैं। और लोगों को लगता है कि संवैधानिक पद पे बैठे हुए बड़े-बड़े लोग आएंगे क्योंकि उनका प्रचार चल रहा है, नाम चल रहा है, और कहीं नहीं देखते, छोटे से अक्षरों में लिखा होता है इनवाइटेड, कंसेंट नहीं है उनकी, इनवाइटेड, उन्होंने आना स्वीकार नहीं किया, बस इनवाइटेड, और उसके नाम पे वो अपना काम चलाते हैं। पर समन संघ के पर्चों को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो समन संघ के पर्चों में किसी व्यक्ति को या बहुत सारे व्यक्ति को या इनके फोटो लगाकर लोगों को नहीं बुलाया जाता। दो चार फोन नंबर होते हैं, वो भी इसलिए हैं कि काम पड़े, जरूरत पड़े तो उनको फोन करके पूछ ले क्या है क्या नहीं है। समन संघ के पर्चों में कार्यक्रम की बहुत बड़ी रूपरेखा नहीं होती। समन संघ के पर्चों में गेस्ट भी बुलाए जाते हैं, संत भी आ रहे, सब आ रहे, पर उनके नाम नहीं होते। यहाँ किसी के नाम के आधार पर नहीं बुलाया जाता। समन संघ यानी संघ जो है वो संघ के नाम पर लोगों को बुलाता है, शुद्ध संघ के नाम पर। समन संघ की ताकत और समन संघ की जो शक्ति है वो उसके शब्द में निहित है, जो उसका समन संघ है। इसलिए हमारे जितने भी पर्चे जाते हैं, थोड़े समय बाद हमारा सिर्फ वी जाएगा और वहां समन संघ लिखा होगा, कार्यक्रम लिखा होगा और इसी पे लोग आ जाएंगे, क्योंकि भरोसा बढ़ेगा। हम जो कहते हैं वो करेंगे तो फिर लोगों का पर्चे से ध्यान हटेगा और वो सूचना मात्र से इकट्ठे हो जाएंगे। ये हमारी कामयाबी है, यानी ये संघ की कामयाबी है कि संघ किसी व्यक्ति के आधार पर, किसी वक्ता के आधार पर, किसी नेता के आधार पर, किसी बड़े फायरिंग एकल स्टार स्पीकर के आधार पर, या जो चल रहा है मार्केट में, या जिसको यूट्यूबर बहुत चढ़ाते हैं उसके नाम पर, या जो बहुत ज़्यादा सरकार को या और लोगों को गालियाँ बकता है ऐसे फायरिंग स्पीच के नाम पर, या बहुत ज़्यादा कोई बड़ी विभूति है उसके नाम पर नहीं बुलाता। समण संतों का कार्यक्रम है पर संतों के नाम भी नहीं है। एक संत ने पूछा, जी इसमें आपने एक पर्चा बनाया, उसमें कहाँ नाम डाला है? भाई हमारे यहाँ नाम पढ़ने की परंपरा नहीं है। संतों में भी अगर नाम जाने लगे तो फिर काय के संत, और फिर तो राजनेता में और संत में अंतर ही क्या रहेगा। बस संत समागम है, जितने संत आएंगे सबका स्वागत है, जो आ जाए ठीक है, जो आ जाए नहीं ठीक है।
एक ने कहा जी कि आप पर्चा भेजिए, इसमें ये कार्यक्रम में मेरा कोई कार्यक्रम इसमें है तो मुझे बताइए कि ये कार्यक्रम मेरा कितने बजे है। हमने कहा भाई यहाँ नाम नहीं चला करते, आपका कार्यक्रम रहेगा, आप आइए, और आप नहीं आए तो हम तो झूठे साबित हो जाएंगे कि भाई फलाने आदमी का लिया और आप कहेंगे देखो मेरा नाम छपा, मेरी वजह से लोग आए। लोग आपकी वजह से नहीं आते, आप आइए, आपका welcome है, आपका जो कार्यक्रम है आपको मिलेगा, पर नाम नहीं जाता, क्योंकि एट ए टाइम आपका जहाज़ कैंसिल हो गया, रेल कैंसिल हो गई, कुछ हो गई, तो हम झूठे पड़ जाएंगे। संघ झूठा नहीं पड़ना चाहता, इसलिए संघ रेगुलर चलता रहता है, क्योंकि व्यक्तियों के पीछे नहीं है। हजार बार बताया कि संघ व्यक्तियों के पीछे नहीं होता, संघ अपने दम पर सारे काम करता है। इसलिए पर्चा उठाएंगे तो अंतर मिलेगा आपको। ये बताइए सबको कि हमारे पर्चे किस तरह के होते हैं और पर्चे किस तरह के और क्यों होते हैं, क्या कारण है। दूसरा, जब वहाँ कार्यक्रम चलता है और संग, समण संघ में कार्यक्रम चलेगा तो लोग क्या देखेंगे, क्या जज करेंगे? वो भाषण सुनने नहीं आते, ये ध्यान रखना। भाषण हमारे छपे हुए हैं, वही विचारधारा है जो विचारधारा महापुरुषों की है। हम अलग-अलग तरीके से उसको बताते हैं, सुनाते हैं, कुछ मिर्च मसाला लगा के, कुछ हल्की नमक के साथ, कभी चटनी के साथ, कभी मोड़ के, कभी तोड़ के, पर बात वही कहते हैं हम कि इकट्ठा होना है। हमने आज तक भी पिछले तीन साल में कोई और बात नहीं की इस बात के अलावा कि हमको इकट्ठा होना है और संघ में ताकत है, संघ शक्ति युगे युगे, हम इसी को सारे लोग घुमा फिरा के बोलते हैं। तो हमारे भाषण में वही बात है जो इतने दिनों से हमारे महापुरुष बता रहे हैं। तो हमारे पास कुछ नया भाषण है भी नहीं, सिवाय ये कि आज के हिसाब से हम दो चार एग्जाम्पल उसमें डाल डूल देते हैं और कुछ नहीं होता। तो भाषण नहीं सुनते लोग। आप अगर ये सोचो कि लोग भाषण सुनते हैं और भाषण सुनने के लिए आते हैं तो गलतफहमी है, बिल्कुल गलतफहमी है, इसको दिमाग से निकाल दीजिए। क्योंकि भाषण तो आपको छपा छपाया मिल जाएगा, भाषण आपको किताब में मिल जाएगा, भाषण आपको वीडियो में मिल जाएगा, भाषण आपको यूट्यूब में, और इतने सारे संगठन हैं, इतने सारे चीज़ें हैं, मैंने आज तक कभी किसी के भाषण में अंतर नहीं देखा। बस कोई चिल्ला के बोलेगा, किसी का थूक बाहर निकलेगा, किसी का गला की जो नसें वो खिंच जाएंगी, कोई आराम से बोलेगा, कोई भाषा बदल के बोलेगा, कभी कोई ऊपर नी नीचे की टोन बदलेगा, कभी कोई डांस करता हुआ बोलेगा, कभी हाथ नचा के बोलेगा, कभी पैर नचा के बोलेगा, कभी कुछ चिल्ला के बोलेगा, कभी सीधे से बोलेगा, कभी ये अंतर हो सकता है, पर सार में अंतर नहीं होता, वही होता है। तो नया भाषण तो है नहीं, फिर लोग क्या देखने आते हैं वहां पे? आप सोचो कि लोग भीड़ देखने आते हैं तो वो भी देखने नहीं आते, क्योंकि भीड़ें तो आती जाती रहती हैं। ऐसा नहीं है कि SAMAN SANGH ने कोई बहुत चमत्कार कर दिया कि अगर उसकी सारी सीटें फुल हो गई, या बहुत लोगों की सीट, सीट फुल होती है और लाखों लाखों लोग इकट्ठे हुए हैं भारत के अंदर, समणों के इकट्ठे हुए हैं, तो कोई भीड़ का भी चमत्कार नहीं है। फिर क्या देखते हैं लोग, क्या कंपैरिजन करेंगे लोग जब वहां आएंगे तो क्या चीज़ देखेंगे? जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ जो देखते हैं लोग और जिसको दिल में लेके जाते हैं और जिससे इंप्रेस होके आते हैं, वो वो चीज़ है जो महापुरुषों ने हमको सिखाई, हमारा व्यवहार।
हमारा जो व्यवहार है उसे देखेंगे लोग। हम कैसे वहाँ एक्ट करते हैं, कैसे काम करते हैं, कैसे मिलजुल के रहते हैं, कैसे वहाँ एक दूसरे के सामंजस्य में रहते हैं, कैसे संघ एक दूसरे से जुड़ा हुआ है, कैसे हाथ से हाथ जुड़े हुए हैं, कैसे बड़ी शांति से कार्यक्रम चलता है, कैसे एक दूसरे की बात मानते हैं। इस व्यवहार को देख के खिंचे आ रहे हैं लोग। जो हम संघों की मीटिंगों में व्यवहार कर रहे हैं, कोई परफेक्ट व्यवहार नहीं है हमारा। मैं फिर बता दूँ आपको कि संघों के जो व्यवहार होते हैं बिल्कुल सेम टू सेम, ऐसा परफेक्ट व्यवहार नहीं है, पर और जो उनतीस लाख संगठनों के जो व्यवहार हैं उनसे बहुत बेहतर है, उनके कंपैरिजन में बेहतर है, पर संघ के कंपैरिजन में अभी हमको बहुत अच्छा अपना व्यवहार करना है, बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन होना है, बहुत ज़्यादा करना है। तो व्यवहार की तुलना कैसे करते हैं वो लोग जो इतने सारे लोग आएंगे? बहुत बारीकी से लोग देखते हैं, बारीकी से वॉच करते हैं, एक एक चीज़ वॉच करते हैं। वो देखते हैं इनके लोग बैठे कैसे हैं, वो देखते हैं कि इनके लोग शांत कितने हैं, वो देखते हैं कि इनके लोगों में बोलने की कितनी हिर्स है, वो देखते हैं कि इनके लोग मंचमाला माइक को खाली कहते हैं या उसको छोड़ के बैठे हुए भी हैं। वो देखते हैं कि इनके अंदर जब काम होता है तो उसके अंदर सामंजस्य है या नहीं। वो देखते हैं कि इनके अंदर कोई कन्फ्रंटेशन तो नहीं है, कोई तनाव, कोई झगड़ा तो नहीं है। वो देखते हैं कि अगर किसी को डांट दिया, फटकार दिया, कुछ कर दिया तो वो कहीं टेढ़ा मेढ़ा तो नहीं हो रहा है। वो देखते हैं कि इनका सारा काम बिल्कुल स्मूथ आज्ञा की तरह चल रहा है या नहीं। वो देखते हैं कि ये सारे एक परिवार की तरह काम कर रहे हैं या नहीं। वो देखते हैं कि इनमें कोई आदमी गुस्से गुस्से में कुछ उल्टा सीधा बोलता है या नहीं। वो देखते हैं कि अगर कोई गेस्ट उल्टा सीधा बोले तो ये लोग कैसी प्रतिक्रिया करते हैं, कैसी नहीं। वो देखते हैं कि इनका जो चाल है और इनका जो चलन है वो बहुत अच्छा है या नहीं, साधु संतों की तरह बढ़िया है या नहीं। वो देखते हैं कि ये मीठा बोलेंगे या कड़वा बोलेंगे, ये देखेंगे वो लोग। वो देखते हैं कि ये लोग उसके बाद कैसा व्यवहार करते हैं। व्यवहार देखा जाता है, व्यवहार से संघ बनते हैं और व्यवहार से ही संघ बिगड़ते हैं। इसका उदाहरण एग्जाम्पल पुराने संतों में आपको बहुत मिलेंगे। आप किसी भी संगत को उठा लीजिए, सबसे पहले अगर आप उठाएंगे तो अपने श्रमणों की संगत को उठा लीजिए, जो बहुत पुरानी संगत रही है बुद्ध से भी पहले की। आज तक भी उन संगतों में कभी किसी संगत में कोई झगड़े का, कोई अव्यवहार का, कोई मिसकंडक्ट का कहीं कोई एग्जाम्पल नहीं मिला आज तक भी। सब बहुत प्यार से परिवार की तरह रहते थे। उसके बाद जो धम्मिक संगत लगी है भगवान बुद्ध की या जो तथागत बुद्ध है उनकी, तो आप देखेंगे कि उनके भिक्षुओं में एक लाइन चलते थे, एक बात माना करते थे, एक साथ रहते थे, एक बोलता था बाकी शांति से सुनते थे, सवाल जवाब करते थे, अलग से करते थे, पब्लिक के सामने कभी लड़ते नहीं थे, खाना खाते थे तो अलग खाते थे, खाने के लिए कभी लड़े नहीं, लाइन कभी तोड़ी नहीं, डिसिप्लिन बैठे रहते थे शांत। कितनी आपदा आ जाए, कितनी आंधी तूफान आ जाए, बैठ गए तो बैठ गए, हिलते नहीं थे, कोई अफरा तफरी नहीं, कोई कच्चापन नहीं, इतने पके हुए होते थे, इतनी तरीके से रहते थे। उस व्यवहार को देख के लोग जुड़े। कोई बुद्ध हर गांव नहीं जाते थे। कोई ये कहे कि जी बुद्ध पूरे अस्सी साल तक जिए, पैंतीस साल में उनको bodhi प्राप्त हो गई, पैंतालीस साल तक वो हर गाँव में गए, नहीं जा सकता कोई आदमी पैंतालीस साल तक। यहाँ छः लाख गाँव तो आज के समय है, साढ़े छः लाख गाँव तो आज है, कौन जाएगा? साढ़े छः लाख दिन नहीं होते किसी व्यक्ति के पास पूरे जीवन में। तीन हज़ार से तीन हज़ार छः सौ पचास दिन में दस साल पूरे हो जाते हैं। कोई बहुत ज़्यादा अगर जिएगा तो तीस चालीस हज़ार, पैंतीस, तीस या चालीस हज़ार दिन जिएगा, इससे ज़्यादा उसकी लाइफ होती नहीं, वो भी बहुत बिरले लोगों की, और उसमें भी चल फिर नहीं सकता। तो किसी के पास इतने दिन नहीं है, बस नौ दस हज़ार दिन अच्छे होते हैं जीवन में, दस बीस तीस साल उन्हीं पर चलता है। तो बुद्ध गांव-गांव नहीं घूमे, पर उनके जो भिक्खु, उनके जो डिसिप्लिन, उनके जो शिष्य, उनके जो सिखाए हुए थे, उनको ऐसा व्यवहार सिखाया कि लोग दूर से ही उनके चीवर को उनको देख के नमस्कार किया करते थे और उनकी बात को माना करते थे। ये व्यवहार वो चीज़ थी जिससे वो जीते, क्योंकि जो बातें वो बता रहे हैं वो प्रकृति में निहित हैं। चोरी नहीं करना, झूठ नहीं बोलना, ये सबको पता होता है, पर मानते जब हैं जब कहने वाले का व्यवहार साथ बोले, तो उनका व्यवहार बोलता था कि उनका संघ कैसा है। इसलिए सारे लोगों को, सारे मतों को उन्होंने एक साथ कर लिया, सिर्फ अपने उस व्यवहार के कारण। उसके बाद आप देखिए कि उस व्यवहार के कारण कितने दिन तक वो संघ चलता रहा और वो काम चलता रहा। और जब वो व्यवहार इनडिसिप्लिन हो गया और जब वो अव्यवहारिक हो गया, तब बात खराब हुई। और डॉक्टर Ambedkar का आप व्यवहार देखिए, ये वो तो लेटेस्ट बात है, या Kanshiram, जो मान्यवर Kanshiram जी हैं, उनका व्यवहार देखिए किस तरह का व्यवहार था। बताते हैं Kanshiram जी, कोई व्यक्ति आता था तो उसको दो दो घंटे सुना करते थे इत्मीनान से। हालांकि दो घंटे जा रहे हैं, उन्हें पता है कि ये क्या सुना रहा है क्या नहीं, पर दो घंटे सुनते थे कि ये कहेगा नहीं तो मानेगा नहीं, तो शांति से सुनते थे। बुद्ध का व्यवहार देख देखिए कैसा व्यवहार होता था। डॉक्टर Ambedkar का व्यवहार देखिए कि कभी उनका उग्र व्यवहार आपने रेयर केस में एक आदमी कहीं उन्होंने छड़ी वड़ी से पीटा हो या कुछ कहा हो, बाकी कहीं नहीं मिलता उनका। शांत और बहुत अच्छा संतों जैसा व्यवहार रहा। और जितने भी हमारे संत हैं उनकी पूरी हिस्ट्री उठा लीजिए कि लोग आए, उनके मुंह पे कड़वा बोल गए, जिन्हें क्या क्या कहा क्या क्या नहीं कहा। हमारी जो माताएं हैं, माता सावित्रीबाई फूले, उनके जो गोबर फेंका उनके ऊपर, कीचड़ फेंका उनके ऊपर, जो जो हमारे फूले थे उनके ऊपर, उन्हें मारने के लिए लोग आगे, पर व्यवहार नहीं बदला। इस व्यवहार को ना बदलने से और ये शांत व्यवहार रखने से और अपना डिसिप्लिन दिखाने से जीत हुई। लोगों ने उसको देखा, लोगों ने किसी संगति में और कुछ नहीं देखा और उनके व्यवहार ही याद किए जाते हैं। तो समन संत समागम में हर आदमी के व्यवहार को लोग देखेंगे नए वाले, और आपकी अच्छाइयाँ नहीं देखेंगे। मैं फिर बता देता हूँ, कभी आप ये सोचो कि हम वहाँ अच्छे रहेंगे, जो अच्छा है वो तो उम्मीद ही करके आते हैं कि समण संघ में सारे अच्छे हैं। वो उनको ढूंढेंगे जिनके व्यवहार अशांत होंगे, वो उनको ढूंढेंगे जिनकी कमजोरियां होंगी, वो ऐसी कड़ियां ढूंढेंगे जिससे वो प्रचार कर सकें या वीडियो बना सकेंगे। अरे समण संत भी संघ, ये जो समण संघ है ये भी संगठनों की तरह ही है, कोई अंतर नहीं है, ऐसा देखेंगे। हमने संगठनों की मंचों पर जूतम पत्रम होते देखा, हमने संगठनों के कार्यक्रम में भोजन पे लाइनों पर लड़ते हुए देखा। हमने संगठनों के कार्यक्रम में खूब सारी बदतमीजियाँ होती देखी। हमने देखा कि किसी को माइक नहीं मिला तो वहाँ अबे तबे हो गई और खूब गाली गलौच हो गई। हमने देखा किसी को बीच में नहीं बैठाया तो काम खराब कर दिया। हमने देखा कि वहाँ नई नई बातों पर खूब झगड़े हुए, इसलिए कि मुझे प्रसिद्धि नहीं मिली, मुझे मंच नहीं मिली, मुझे माला नहीं मिली, मैं नेता नहीं बना और मैं मैं रह गया। बहुत ज़्यादा ध्यान से देखोगे तो बोलने से कहीं कोई प्रसिद्धि नहीं मिलती। अगर बोलने से प्रसिद्धि मिलती तो इतने इतने लोग बोल रहे हैं, अब तो, तो काम हो गया होता, पर प्रसिद्धि बोलने से नहीं मिलती। कोई कहता हो कि फोटो खिंचाने से प्रसिद्धि मिलती है, नहीं मिलती, व्यवहार से मिलती है, काम करने से मिलती है। और जो व्यक्ति काम करते हैं, जिनका व्यवहार अच्छा होता है, उनको प्रसिद्धि चाहिए भी नहीं। प्रसिद्धि उनके पीछे पीछे घूमती है, नौकरानी बन के घूमती है और कहती है हमको ले लो, हमें साथ ले लो। और वो चलती है आगे आगे और व्यक्ति चलता है पीछे पीछे, जब उसका व्यवहार शांत हो जाता है और जब वो अपने काम में रम जाता है। जो लोग काम इसलिए करते हैं कि हमको प्रसिद्धि चाहिए, प्रसिद्धि उनके जीवन में कभी नहीं मिलती। कोई प्रसिद्धि खराब चीज़ नहीं है, पर मांगोगे तो खराब है और अपने आप आ जाए तो वो कल्याणकारी होती है। इसलिए व्यवहार बहुत बड़ी चीज़ है। जितने लोग आएँगे वो देखेंगे, अरे ये कैसे कहते हैं, क्या कहते हैं, वो एक एक टोन को सुनेंगे, एक एक टोन को जानेंगे, तो समन संगी तुलना करेंगे और लोगों से तुलना करेंगे। अच्छी बात होगी तो आपको अच्छा नहीं कहेंगे, पर खराब बात होगी तो कह के जाएँगे खराब है, आपको डिमोरलाइज करने के लिए। तो आपको तैयार रहना है कि कोई भी चीज़ हमारे हाथ से कम से कम जानकर खराब ना हो। जितने लोग हैं और जितने लोग भी मैंने देखे हैं आज तक और जो लगे हुए हैं, वो क्या करते हैं, वो करते हैं कि हम चमक जाएं, हम स्टार बन जाएं। बन जाओ स्टार। स्टार बनना तो बहुत आसान है। देखो स्टार बनने की कितनी अच्छी कला है कि आप भारत के किसी भी गणमान्य व्यक्ति को दो चार अपशब्द बोल दो, आप स्टार। आप कोई भी भारत की किसी भी नीति को जो चल रही है उसके बारे में कुछ भी उल्टा सीधा केड़ा सीधा बोल दो, आप स्टार। यूट्यूबर ढूंढ रहे हैं ऐसे लोगों को स्टार बनाने के लिए जो बहुत आग उगलते हों, पर वो समण संघ में नहीं आते। वो समण संघ जो संगी हैं उनको नहीं ढूंढते, क्योंकि उनसे क्या मिलेगा। वो नीति की बात करते हैं, काम की बात करते हैं, शालीनता से करते हैं, इसलिए वो उनके लिए बेकार है, उनकी वीडियो नहीं चलती। अगर समण संगी यहाँ कुछ बोलता है तो काम की बात बोलता है, उसे कोई नहीं सुनता, इसलिए वो आते भी नहीं। आए तो अच्छा है, ना आए तो अच्छा है, उसमें कोई ना बुरा मानना है ना अच्छा मानना है, ये जीवन है, चलता रहता है। समण संघ अपनी स्पीड से लगातार बढ़ रहा है, बहुत अच्छी स्पीड है इसकी उन संगठनों के मुकाबले जो हमको देखते हैं और हमको वॉच कर रहे हैं और समझ रहे हैं, पर बहुत कम स्पीड है उसकी जो हमें अचीव करना है, जो हमें प्राप्त करना है। इसलिए लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा इसमें लाना चाहिए, उनको दिखाना चाहिए, अपना डिसिप्लिन दिखाना चाहिए, अपनी बात दिखानी चाहिए, अपना कुछ करना चाहिए।
तो इसका मतलब ये भी नहीं है कि आप इतने शांत हो जाएं कि क्रियाकलाप में हिस्सा ना लें। आप इतने शांत और साधु हो जाएं, उससे भी बात नहीं बनने वाली है, क्योंकि हमारे सिद्धांतों में अति बहुत ज़्यादा और बहुत ज़्यादा ठंडा होना या बहुत ज़्यादा गर्म होना दोनों ही नुकसानदायक हैं। आप अपना काम निरंतर करते रहिए, पर बहुत अति उत्साह में नहीं और बहुत ज़्यादा अति नीरसता में नहीं, मॉडरेट रूप में जैसे हम करते हैं उसके हिसाब से। खुशी मिलेगी आपको, आंतरिक होगी, अंदर से मिलेगी। चिल्लाने वाले जो लोग होते हैं खुशी उनके पास हो ऐसा जरूरी नहीं है, और जो शांत बैठे हैं वो अंदर ही अंदर मगन होते रहते हैं, उनकी खुशी अपार होती है, ऐसा भी होता है। तो यहाँ जितने भी लोग जो भी ड्यूटी जिनकी लगाई जाए वो बड़े मन से काम करें। किसी की किसी कोई इच्छा हो तो बता दें। यहाँ इच्छाएं पूरी करने का कोई जिम्मा तो नहीं है संघ के पास में, पर इच्छाएं मारी भी नहीं जाएंगी। किसी की इच्छा हो तो बता दें। हमने बहुत सारे लोग देखे जो लोग बहुत ज़्यादा इच्छाओं के चक्कर में बहुत ज़्यादा अति उत्साहित हो गए और फिर वो बाद में बहुत ज़्यादा निराश हो गए। समण संघ समागम ये पहला है, प्रथमा है, पर आखिरा नहीं है। जैसी संगत चाहेगी, जैसा संघ चाहेगा, उसी हिसाब से आगे बात बनेगी और बात बनेगी, क्योंकि हम एक अच्छा जुड़ने जोड़ने का काम कर रहे हैं। इसलिए बहुत कार्यक्रम होने हैं। और अगस्त में हम जो हमारा संत परंपरा आरंभ हुई है उसमें अगस्त में हम दिल्ली में कार्यक्रम लगाने के लिए हाउस में प्रपोजल रखेंगे ताकि वो पास हो जाए, क्योंकि समण संत का हमारा एक एजेंडा पास हो गया है तो उसके समागम की भी बात होगी, जो समण संतों की प्रक्रिया उसके लिए भी बात होगी, कमेटी बन गई है तो वो काम भी करेंगे। तो अगला कार्यक्रम फिर आने वाला है और पूरे देश में कार्यक्रम लगते रहते हैं। पर एक बात मन में जितने भी हमारे समण संघी हैं उनको ऐसा लगेगा कि दिल्ली में कार्यक्रम हो रहा है तो दिल्ली में एक्सपोजर मिलना चाहिए, यानी दिल्ली में हमको सारे लोग जानें। अच्छी बात है, जानना चाहिए, क्योंकि जानकारी बढ़ेगी, एक दूसरे को जानेंगे, एक दूसरे को मिलेंगे तो उससे परिवार मजबूत होता है। तो उसका तरीका है, आप अपने अपने अभी सात आठ दिन बाकी है, अपने अपने विजिटिंग कार्ड बनवा के लाइए। और अगर आपके विजिटिंग कार्ड बनने में दिक्कत है तो जो डेल्टा हमारा प्रकाशन है उस पर सस्ते में बन जाते हैं, आप उनको ऑर्डर करेंगे वो आपको बनवा के दे देंगे बहुत सस्ते में। हमेशा अपना विजिटिंग कार्ड अपने जेब में रखिए, वहाँ आपको सैकड़ों हज़ारों लोग मिलेंगे। आप बहुत सारे लोगों से बहुत ज़्यादा नहीं मिल पाएंगे, पर आप अपना विजिटिंग कार्ड उनको दे सकते हैं और वहाँ बात बन सकती है। हमारे बहुत सारे जो लोग हैं, क्योंकि मिनट टू मिनट कमेटी है, वो अपने मापदंडों के हिसाब से जो उन्होंने मापदंड निकाले उनके हिसाब से कुछ लोगों को माइक पर बुलाएंगे और माइक पर आना चाहिए, क्योंकि पूरे दिन हम करेंगे भी क्या, कुछ ना कुछ बात तो करेंगे। और कोशिश करेंगे वो लोग कि अधिक से अधिक लोग बात करें, क्योंकि अधिक से अधिक लोग बात करें तो अच्छा है। जब हम पैसा खर्च कर ही रहे हैं स्टेडियम में और सारा हम लगा रहे हैं तो अधिक से अधिक उसका यूटिलाइज हो, अच्छी बात है। पर किसी का अगर नंबर ना आए या कोई ना बोल पाए या कोई अच्छा ना बोल पाए तो मायूस नहीं होना है, परेशान नहीं होना है। उसका मैं बता देता हूँ क्यों नहीं होना है। हमारे यहाँ कोई व्यक्ति का चेहरा बढ़ाने का कार्यक्रम नहीं है। हम किसी भी हालत में कोई स्क्रीन नहीं लगवा रहे हैं। ऐसा नहीं है कि हम कोई 20 बाई 20 फुट की पीछे स्क्रीन लगवा रहे हैं और वहाँ पर चेहरा आएगा, ये नेताओं का काम है। हमारी आवाज़ जाती है, उसमें हमारे संघ के नियम जाते हैं, हमें अपने कंटेंट भेजने होते हैं, चेहरा नहीं भेजना होता।
इतने बड़े स्टेडियम में किसी भी व्यक्ति का कोई चेहरा नहीं पहचानेगा। हो सकता है उसका नाम भी भूल जाए, क्योंकि वहाँ पर तीन चार हज़ार आदमी होंगे और वो भर चुका है जो उसकी सीट्स हैं। तो कोई किसी के चेहरे को बहुत दूर से कपड़ों से पहचान ले तो पहचान ले, बाकी किसी को याद रहता भी नहीं है। और कोई आवाज़ है वो भी याद नहीं रहती। पर जब वहाँ लोग बोलते हैं तो उससे सबकी भागीदारी निश्चित होती है। पर कोई बहुत ज़्यादा चमकेगा ऐसा नहीं होता। पर बुलवाते इसलिए हैं मिनट टू मिनट कमेटी वाले, इतने सारे लोगों के आगे दो मिनट बोलने से मनोबल बढ़ता है उसका, उसकी अभ्यास होता है। एक बार यमुनानगर की मीटिंग में कुछ लड़के थे, उनमें एक प्रोफेसर थे, उन्होंने मुझसे पूछा कि ये दो दो मिनट आप बुलवाते हो, सबको दो दो तीन तीन मिनट बुलवाते हो, उसका क्या फ़ायदा है? तो हमने कहा, भाई देखो, इसका ये फ़ायदा है कि हमारा जो संगी है, वो इतने सारे लोगों को फेस करना सीख जाता है और हमारे हैंड्स बढ़ जाते हैं, क्योंकि पहले वो दो मिनट बोलता है, फिर तीन मिनट बोलता है, फिर वो पाँच मिनट का अभ्यास करता है, फिर लोगों के सामने वो खुल के बोलता है, फिर वो हिचकता नहीं है, उसको अभ्यास हो जाता है, फिर वो समण संघ की आइडियोलॉजी को अच्छी तरह बताने के लायक हो जाता है। और इसका फ़ायदा ये हुआ कि जो कंसेप्ट यहाँ बोला जाता है चालीस मिनट का, पैंतालीस मिनट का, उसको बोलने वालों की लाइन लग गई। और वही लोग जो आज चालीस पैंतालीस मिनट का कंसेप्ट देते हैं, उन्होंने दो मिनट से और तीन मिनट से आरंभ किया। और अब ऐसे कंसेप्ट देने वालों की इतनी लाइन है कि कम नहीं पड़ती है। तो दो मिनट से, तीन मिनट से, चार मिनट से, पाँच मिनट से हम उनका एक्सपोजर बढ़ाते हैं ताकि वो जब अपने अपने एरिया में जाएँ, संघ का काम बढ़ रहा है। जैसी संगति यहाँ लगी है, ऐसी संगति तो हर स्टेट में लगेगी, साल में, दो साल में, तीन साल में। तो हर स्टेट में लगेगी तो सारे लोग वहाँ नहीं जा जा सकते, कुछ ही लोग जा सकते हैं। तो जो एक्सपर्ट होंगे वो जाएँगे, जो बात को संभाल सकते हैं वो जाएँगे, जिन्होंने ज़्यादा अभ्यास किया है वो जाएँगे, जिनको ज़्यादा समझ है वो जाएँगे, जो तुरंत सवाल का जवाब दे सकते हैं वो जाएँगे, जिन्होंने अच्छा पढ़ा है श्रमण ग्रंथ वो जाएँगे, और कुछ वो लोग भी जाएँगे जो बहुत ज़्यादा चीज़ों को अच्छी तरह से रीड कर लेते हैं, समझ लेते हैं, जिनको बोलने से पहले अभ्यास हो जाता है कि ये क्या बोलने वाले क्या नहीं। तो हम अपने लोगों का मनोबल बढ़ाते हैं और सामने वाले लोग जब ताली बजाते हैं, ताली बजाने का नियम हो गया इस बार पास, तो ताली भी बजाई जा सकती है। तो ताली बजाते हैं तो उत्साह बढ़ाते हैं, करतल ध्वनि होती है तो उत्साह बढ़ता है हमारा, तो हम खून बढ़ाते हैं। पर कोई व्यक्ति अगर मन में ऐसा लगे, मैं तो बोला नहीं, मैं तो बोल नहीं पाया, और वो निराश हो तो एक बार देखे क्या वो समण संगी है, क्योंकि हम बोलने के लिए नहीं बोलते। अगर किसी व्यक्ति को ऐसा लगे कि वो नहीं बोलेगा तो उसके हार्ट पे प्रॉब्लम हो जाएगी, दिल में प्रॉब्लम हो जाएगी, वो मायूस हो जाएगा, तो वो अपना नाम जरूर लिखवाए। क्योंकि हमारा कोई समण संगी अगर बोलने से अपना खून बढ़ाता है तो बोले, वो इच्छा भी पूरी कर ले, पर बोलने से कुछ होता नहीं। इसका एग्जाम्पल मैं आपको बता देता हूँ, मैं अपना एग्जाम्पल बता देता हूँ। जब मैं गला फाड़ के बोला करता था, चिल्ला के बोला करता था, पता नहीं मैं क्या अंट बोला करता था, मुझे खुद याद नहीं कि मैंने क्या बोला क्या नहीं बोला। उसका मुझे कोई खास फ़ायदा नहीं हुआ सिवाय इसके कि मैं लोगों के सामने बोलने से हिचकिचाता नहीं।
पर जब ये समन संघ मिला और जब समन संघ की आइडियोलॉजी बोली तो अब इतना मटेरियल हो जाता है बोलने का और इतना बढ़िया बोला जाता है कि मुझे खुद ताजुब होता है कि ये आता कहाँ से है। तो समझ में आता है कि अरे ये जो समन संघ अंदर आ चुका है, ये उससे आता है। ये समन संघ अपने आप निकलता है, क्योंकि जो समन संघ को पी जाता है तो फिर बाहर जो निकलता है वो समन संघ ही निकलता है। तो मुझे खुद ताजुब हुआ, तो मुझे लगा कि चलो जीवन थोड़ा सा सार्थक हो गया। तो सिर्फ बोलने के लिए नहीं बोलना है, अगर समन संघ को पी गए हो तो फिर वो अपने आप बाहर निकलता है, और अगर समन संघ को नहीं पी के गए हो तो कितनी कोशिश कर लेना, आपका गला अटक जाएगा, आपके पैर लड़खड़ा जाएंगे, आपको पसीना आ जाएगा, आप भूल जाओगे, चार लाइन रट के आओगे आपको याद नहीं रहेंगी, कहीं हटकोगे, कहीं अटकोगे, कहीं लटकोगे, कहीं हलक में तुनतुना हो जाएगा, कहीं कुछ हो जाएगा, पचास बातें हो जाएंगी। पर जब इस समन संघ को पी जाते हैं, फिर आंख बंद करो, सोते सोते भी बोलोगे तो समन संघ ही बोलेंगे। फिर तो यही बात निकल के आती है, जुड़ेंगे जीतेंगे, जिद्द जुड़ने की, जो जुड़े हैं वो जीते हैं, जहाँ जुड़े हैं वहाँ जीते हैं, जब जुड़े हैं जब जीते हैं, जैसे जुड़े हैं वैसे जीते हैं, जितने जुड़े हैं उतने जीते हैं। रट्टा मार के निकलेगी, कोई रोक नहीं सकता उसको। इसलिए समन संघ को पी जाओ, क्योंकि बहुत सारा काम करना है। और इस बात की चिंता मत करना कि आपका कहाँ नंबर आया कहाँ नहीं आया। जो ड्यूटी मिले शिद्दत से निभानी है, जो ड्यूटी मिले, बाहर वाले को बाहर की ड्यूटी मिले शिद्दत से निभानी है, जूते उठाने की ड्यूटी मिले लाइन लगाने की तो शिद्दत से निभानी है। बोलने वाले और काम करने वालों में काम करने वालों का समण संघ में ऊपर नाम लिखा जाता है, और हर मीटिंग में ये पता रहता है कि ये व्यक्ति बोलने के लिए बोल रहा है या काम के लिए बोल रहा है या क्या कर रहा है क्या नहीं है। संतों की परंपरा आरंभ होने वाली है, अभी संत भी बनेंगे, बहुत सारी अपॉर्चुनिटी आने वाली है, इतनी अपॉर्चुनिटी आने वाली है कि आप ताज्जुब करोगे कि आपका समन संघ आपको मरने से पहले क्या क्या दे सकता है, सोच नहीं सकते आप। अभी तो अपने समन संघ ने अपने समन संघियों को देना शुरू किया है, इसके पास कितना है आप यकीन नहीं कर सकते। सारा जहां हमारा है देने के लिए, पर लेने वाले तो हों। इसलिए कोई चिंता की बात नहीं है, इसलिए कोई मायूस ना हो, खूब तैयारी करें, <clears throat> खूब वहां मौज करें। ढोल वाले के लिए भी बोला गया है एक दो संगी से कि ढोल लेके आए, चार ढोल की कोशिश कर रहे हैं कि चार ढोल आ गए तो आप जो हमारे छोटे बच्चे हैं, जो कुछ लोग हैं, वो अगर अपना कुछ मनोरंजन करना चाहें तो खाने के समय वो नाच भी सकते हैं, क्योंकि हमारा उत्सव है, कोई समस्या नहीं है। और किसी के पास अगर ढोल वाले हों तो बता दे कितने पैसे लेंगे दो घंटे के लिए, दो बजे से चार बजे तक खाने के टाइम पर ढोल बजा दे तो थोड़ा और माहौल बढ़िया हो जाएगा और अच्छा हो जाएगा। बाकी सब लोग खूब उत्सव की तरह तैयारी करें, पर मायूस बिल्कुल ना हो, मायूस मन में कोई इच्छा लेके ना आए, बस एक इच्छा रहे, हमारा संघ समण संघ, मैं समण हूं, हम समण हैं, ये इच्छा रखे, ये सबसे बड़ा हमारा उत्साह बढ़ाने वाली बात है। बाकी सारी बातें बेकार की हैं। मेरे जीवन का एक्सपीरियंस है, मैं आपको बता रहा हूं। जब नाम बढ़ाने के लिए काम किया तो ना नाम बढ़ा ना गांव बढ़ा, गाली मिली।
जब चिल्लाते थे तो कहीं कोई काम बनता नहीं था, और जब समझ आई तो अब कोशिश करते हैं कि नाम ना जाए तो नाम ही आगे आगे दौड़ता है, और जब कोशिश करते हैं कि चेहरा आगे ना जाए तो चेहरा ही आगे आगे चलता है। पोस्टर पे एक नाम नहीं लिखवाया मैंने कभी अपना, फिर भी लोग कहते हैं कि सिंह है समण संघ वाला है। तो मुझे ताज्जुब होता है कि जब नाम छपवाते थे जब कुत्ता नहीं पूछता था, और जब नाम छपवाना बंद कर दिया तो सब लोगों को लगता है कि ये इसका नाम ये, इसका नाम ये, कि अब नाम पीछे कर रहे हैं तो नाम आगे बढ़ता है। तो समझ में आया कि जब मन शुद्ध हो जाता है, तो समझ में आया कि जब आपकी इच्छाएं खत्म हो जाती हैं तो फिर चीजें बहुत बड़ी हो जाती हैं, फिर समझने में नहीं आती। इसका एक एग्जाम्पल बताता हूं। आपके घर में चार लड्डू रखें और चार लड्डू में मान लो खाने वालों को आठ लड्डू खाने हैं, तो हमेशा चार लड्डू की कमी रहेगी। पर चार लड्डू रहे हैं और घर में जितने लोग हैं उनके खाने वालों की कोई लड्डू खाने की इच्छा नहीं है, तो हमेशा चार लड्डू ऐसे कैसे बरकत रहेंगे, ऐसे कैसे रहेंगे। बस इच्छा खत्म होती चीज अपने आप बढ़ जाती है, और जब तक इच्छा रहती है वो चीज घटती रहती है। तो मेरा यहाँ सभी से निवेदन है कि हमारा समण संत समागम है, संत तो आएंगे ही आएंगे, पर हर आदमी अगर संत बन के काम करेगा तो SAMAN SANGH कहाँ पहुंचेगा, आपके जीते जी कितना सुख आपको देगा, आप समझ नहीं सकते। और अगर आप असंत बन के काम करेंगे वहां, तो ना आपको लाभ होने वाला है, ना समण संघ को लाभ होने वाला है, और दुनिया कहेगी ये लोग कभी सुधरेंगे नहीं। और कमाल की बात यह है कि हम कभी बिगड़े नहीं। अगर हम कभी बिगड़े होते तो आज हमारे इतने संत और इतने जो समागम है वो ना होते। पर लोगों की मान्यता अलग होती है, उस मान्यता को सही रूप में अपनाने के लिए हमें बेस्ट डिसिप्लिन वहां देना है, अपनी इच्छाओं को घर छोड़ के आना है, तन मन से काम करना है, संगत में काम करना। खाना कम पड़ जाए तो चिंता नहीं करनी है, खाना ज्यादा हो तो पैक करा के लेके जाना है, उसको बिगाड़ना नहीं है, डिसिप्लिन में रहना है। किसी की तबीयत खराब हो तो उसको तुरंत इलाज पहुंचाना है, किसी कोई आवश्यकता हो तो सारे काम छोड़ के पहले उसकी आवश्यकता करनी है। बच्चों का, माई बहनों का, परिवारों का विशेष ध्यान रखना है, सुरक्षा का विशेष ध्यान रखना है, और मीठा बोलना है, और आंखें हमेशा खुली रखनी है, क्योंकि हम जब कोई सामूहिक काम करते हैं तो सुरक्षा का विशेष ध्यान रखते हैं। इसलिए हर व्यक्ति अपने आसपास सुरक्षा का ध्यान भी रखे। मेरी किसी किसी बात में अगर किसी को कोई हानि हुई हो, संघ को कोई नुकसान हुआ हो, तो मैं संघ से और आप सबसे माफी चाहता हूं। संघ मुझे माफ करे, संघ मुझे माफ करे, संघ मुझे माफ करे। संघं नमामि, संघं नमामि, संघ नमामि।
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ शरणं गच्छामि।
सङ्घं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि सङ्घं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि सङ्घं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि सङ्घं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि सङ्घं शरणं गच्छामि।